पता है मैं अभी कहां वैठा हूँ ये ट्रॉली है और मेरे को डर लग रहे है ये सब मेरे कम्या लोहे का लोगा है हम लोग किसान लोग हैं बस वेट कर सकते हैं और कुछ निकर सकते हैं हेलो गाइज वेलकम टू माई यूटूब चानल एहजी व्लोग और मैं हुस्तना द्रगत तो आज का दिन है साथ जन्वरी 2022 और ये मेरा फर्स्ट व्लोग होगा 2022 के लिए तो आज मैं जा रहा था अमंडी धान बैसने के लिए वो मेरा गाड़ी जा रहा होगा ये मेरा गाड़ी जा रही है मैं रहा हुए लेके जा रहे हैं मैं बस यहां पर अमीत का वेट कर रहा था क्योंकि उसका जो धान लोड यहां जिस ट्रेक्टर में खुद का ट्रेक्टर है पर उसका तो वह उसने रसी से नहीं बांगा है वाय। अही तो गया लग रहा है है रशी से नहीं बाइनता हुआ तो उसे को डर है कि गीर जा करकर तो मैं रुका पर रहा है तो मैं नहीं रूका हुआ था लोग स्टार्ट घर से नहीं किया और काफी दिन के बाद लोग करूं तो थोड़ा से confidence डगमा काता हुआ पर मेरे को लग रहा है आज मुझा आएगा तो ठीक है यहां से मैं निकलता हूं बस अमीद पहुंची रहा पीछे हमी है और ट्रैक्टर के आवाज आ रही है तो ठीक है यह इसका ट्रैक्टर जगा है बिठेकजबड बता है मैं अब कहां वैठा हूं यह ट्रॉली है और मैं इसको डर लग रहा है और मैं था ट्रॉली को उपर में जहां पर धान लोड किये हुए हैं यह और यह मजाग मजाग करें दूर गट्टा ना हो जा पर मजा रहा है इंजिन से वर्टर तो मेरे को इदर ट्रॉली मच्छा लगता है क्योंकि इंजिन में बहुत जजड़ जड़ करता है और ठंड़ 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 सुबह के सावा साथ याट बज रहोंगे यह असना निकलते है यह है हम लोग का धानमंडी हम लोग पहुंच गयता है यहां एकदम सुबह सुबह आना पड़ता है क्योंकि जगह की मारा मारी होती है जैसे बच्चे लोग नहीं बोलते हैं कि हम लोग बैठाएंगे हम लोग बैठाएंगे करके बस वैसे ही यहां मेरा जगह रहेगा यह म वो वाले ट्रेक्टर बजल आ रहे हैं उसको हम यहां लगाएंगे सोंचर हैं बाकी अभी यह वाले जो बोरा है इसको उतारना है हमको यह अमीद अपना बोरा उतार रहा है इनका हेल्फ करता हूं फिर मैं मिलता हूं उसके पापा और वो बस दो बस आये हैं यह अमीत का वोरा फुरा उतार ली हम लोग और वो वाले ट्रेक्टर उसको उतारना है यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर अगर आते हो उसके बाद के जब ट्रेक्टर से अपना धान उतारते हो उसके बाद फिर वहाँ पर कहां पर कहां पर वहाँ पर टोकन का दिखाना कट्राई है ताकि आग दें हम लोग भी बोही कर house कि यह फेड आ रहा है फिर हमारा धान कुटा रहेंगे इसके बाद फिर भाख लेंगे ठीक concur मिलते हैं फिर आ मेशल में यह यह वा लमीद का है और वो किसी और किसान का है यहां पर एसे करते करते मेरे खाल से करिये मैं 20 किसानों का अज़धान यहां से उठना है मतलब बैसने लाए हुए है पर जगह ब्यवस्तित नहीं है अगर होता तो अच्छा होता यह हम लोगा छोटा किसान यह भी दोड़ाया है देख लिए इधर रही हो चल जाएगा यह चाकू यह बोरा को उतारने के बाद हम लोगो बोरा को काटना पड़ता है जिसके लिए चाकू में मंग के लाए हम लोग लाए नहीं थे लो चाकू लो तो कोकलन गारी देखेगा अभी नहीं देखेगा तो यह हम लोग अभी बोरा काट रहे थे बोरा करसी कार रहे हैं, यह अभी हम लोग धान को पल्टी कर रहे हैं, ओ भीया, बोरा को छटका रहे हैं, और यह ऐसे करते हैं, मैं भी करूँगा भी, और यह भीया, सारे भीया लोग हैं, और जी जलग जाये हुए हैं, तो मैं यह कम करता हूं, उसकात मिलता हूं यह तॉल करवाते हुए हम लोग वैसे नाप के लाया आते हैं घर से और यहां पर फिर चेक करने के लिए यहां पर तॉलवाया जाता है और यह तॉल रहे हैं तो हम लोग अभी से लाइक करने जांगा भी वह खुला वला बो रहा है और इधर प्रेकर दिये सिल दिये हम लोग इधर यह और इधर कारी चल रहा है तो मैं भी जाता हूं कि यह फैनली अभी हम लोग यह से लोग रेडी कर देते अभी गिंती हो रहा है तो गाइज यह हम लोग फुरा सिलने के बाद फिर गिंती होता है उसके बाद फिर रही श्टर में नोट होगा गिंती के बाद बोरा को इस वाले चबूतरा टैप सब बनाये गए इसमें रखा जाता है पर गनिमत से है जिस दिन हम लोग धान बेचना है उस दिन यह ट्रक आया हुगा था तो सिधर लोड कर रहे हैं और अभी हम लोग यहां पर कापी टाइम लगने वाला है तो फीर होता यह है कि जैसे हम मंडी लेक आते हैं दान को उसके बाद फिर हम लोग दutारते हैं उसके बाद के पार पिर अनक को बुलाई जाता है गिनने के लिए ँन लोग गिनते हैं रजिस्टर में एंट्री करते हैं उसके बाद फिर धान का भंडारण होता है या फिर यहीं रखते हैं यहाँ पे जो दिख रहे हो चब उत्रों वहाँ रखते हैं या फिर सिधा ट्रक में लोड करते हैं पर गनिमत से हमारा आज किस दिन आयो हुए थे यहाँ पर फिर ट्रक आयो हुआ है तो उसी में लोड कर उसके बाद फिर रिश्टर्ड में एंट्री करते हैं हम लोग इतना वोड़ लाइँ करके फिर पर्षी काटते हैं पर्षी कट नहीं है जिसके हम वहां पर उसके बाद फिर साथ ओनलाइन कराना रहता है यह अभी हो गया टाइम तीन और यहां पर पुरा धान का खरीदी हो गया है और अभी हम लोग जा रहे हैं मेरे को यह वाला रसीद मिला अब ही आगया के जा रहे हैं मैं पिछब जा रहा हूं बस सब अतना यह सिनाई बलाइं करके बैठे करें बस यह वाला पर चीग कर रहे हैं सबके सब लिए वाला पर चीग हम लोग अभी वह आप ले आफिस पे जाके ओनलाइन कराना है तो जा रहे हम लोग तो जो मेरे रसीद के बाब कर रहा था और यह जो वाइट वाली दिख रही है यह है टोकन और यह जो पीले और गुलाबी रंग में दिख रही है यह है कुछ-कुछ रसीद हैं जो इनको देखके अभी ओनलाइन करेंगे बस इसी का वेट कर रहे था हम लोग काफी टाइम से तो अभी हम लोग जा रहे हैं और यह वाला अभी जो टाइम लगेगा पता नहीं यहां पर कित दिन चार पांच छे साथ आठ नाव दस ग्यारा बारा बारा गाओं के यहां पर धान विक्री होता है यह ना हर गाओं के लिए अलग दिन तै क्या गया है टोकन लेने का वहां से आई हम दो एक दम तिर्मिलाक जिसाए कि हम आप पुरंत हो जागड़े आप से करके पर यहा नासता के लिए हम लोग किसान लोग की वेट कर सकते और कुछ नहीं कर सकते पैसा दो बोलेंगे तो पैसा भी ले देंगे गों खैसे में लाइट आगया हैं काफी देर इंताब करने के बाद अब है North appreciate में बाहर में बया लोग अंदर काम कराएंगे तो मिलते हैं काम होने के बाद में मैं कबसे बढ़ बढ़ा आ रहा था कि मैं धान बेशना आ आ हूं धान बेशना हों करके पर मैं बताय नहीं था कहां जा करके यो हम लोग का मंडी पढ़ता वहाथ यह था कि हम लोग आई हुए थे चार-पांस लोग और चार-पांस लोग रहना कंपलसर ही है क्योंकि अगर आप धानबेसने आते हो तो फिर दो-तिन प्रकार की काम Golden है जिनको अकेला अदमिंहीं कर सकता है वप सिस्पार वहाओं घार से अगर मेल जुल की एक जो पीला मों के हिए उसके भाद काद पीशीद में उनलाइन करते हैं में ये घर जाते हैं उसके बाद पैसा आता होãy 10–15 दिन का समय लेते हैं तो यह थाज का धान बेशने का प्रोसेस, तो अमित लोग निकल गए थे, वहां पर अंदर जाओगे, ओप्रेटरर सर के पास, तो पीला रसीद, लाल रसीद, और पताने क्या रसीद था, टोकन, उसको दिखा के आप को मिलता है ये वाला, वाइट वाला, ये सब कराते कराते एक किसान को काफी समय देना पड़ता है, और उसके बाद फिर पैसा मिलता है, तभी हम लोग जा रहे हैं, इसमें साइन कराने के लिए, उसके बाद फिर निकलेंगे घर, तो ठीक है, आधा मनके ओगरवाही क्या, ये साइन कराएगा, तो गाइस, फैनली हम लोग घर जाने के लिए निकल गए हैं, वो अमीत का ट्रैक्टर पीछे में, तो ये वाले वीडियो बस नहीं तक कराएगा, अभी घर जाके नहाँगा, मैं सुबह साय था, नहाया नहीं था, और आज का जो धान बैसने का प्रोसेस में आप लोगों को थोड़ा बहुत जितना नोलेज था मेरे कुट बताया, क्योंकि मैं भी एक्स्प्रियंस के लिए आया हुआ था, बाकी पूरा प्रोसेस मेरे भाई को पता होगा, बाकी जो भी था, मैं आप लोगों को बताया, वीडियो पे दिखाया, यहां का जो प्रोसेसिंग फीस है, वो है पर बोरी चार रुपया, हम लो आप लोग कोमेंट करिएगा कि आपके धानमंडी में यह सब होता है कि नहीं होता है, थोड़ा बहुत पैसा वैसा, प्लिस कोमेंट करिएगा, मैं मिलता है किसी नेक्स्ट व्लोग पे, बाए बाए